बच्चों, दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटीज में से एक हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने एक स्टडी में हमें बताया कि जिन लोगों की जॉब लगती है या फिर जो लोग प्रमोशन लेते हैं या फिर जो लोग लाइफ में सक्सेसफुल होते हैं, उनके सक्सेसफुल होने के पीछे 85% का योगदान उनके एटीट्यूड का होता है। यानी कि सिर्फ 15% का योगदान उनकी स्टडीज, उनके फैक्चुअल नॉलेज, उनकी टेक्निकल नॉलेज का होता है। अब कमाल की बात यह है कि हम अपनी पूरी लाइफ में इतना टाइम और इतना पैसा नॉलेज लेने में लगा देते हैं, लेकिन इंसान की सक्सेस 85% उसके एटीट्यूड पे डिपेंड करती है। और ये मैं नहीं कह रहा, ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी कह रही है अपने स्टडी के अकॉर्डिंग। तो अगर एटीट्यूड का इतना बड़ा रोल है आपकी सक्सेस में और आपकी लाइफ में, तो क्या ये जानना जरूरी नहीं है कि आपका एटीट्यूड विनर्स वाला है या नहीं? इस बात को कैसे पहचाने? मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं। एक बार एक गांव में एक बहुत ही विशालकाय, एक बहुत ही बड़ा इंसान हुआ करता था। वैसे तो इसको इंसान क्या ही करें, एक तरह से राक्षस हुआ करता था। और उसने सभी के मन में बहुत सारा भय क्रिएट कर रखा था, बहुत सारा डर क्रिएट कर रखा था। सभी लोग उसको देखते ही थर-थर कांपने लग जाते थे। उसी गांव में एक 17 साल का लड़का आता है अपने भाइयों से मिलने, अपने लोगों से मिलने, और वो ये सब देखता है और उनसे पूछता है कि तुम क्यों इतना सहन कर रहे हो, तुम इसके खिलाफ खड़े क्यों नहीं होते, तुम इससे लड़ते क्यों नहीं हो? तो बाकी लोग कहते हैं कि don't you see, तुम्हें दिखाई नहीं देता ये कितना बड़ा है, इससे कैसे लड़ेंगे, ये बहुत बड़ा है भाई, इससे कैसे लड़ेंगे। तो वो लड़का गुलाल चलाता था। गुलाल समझते हैं आप, स्लिंग शॉट। वो लड़का कहता है कि ये बड़ा है तो इसको मारना आसान है, जब मैं निशाना लगाऊंगा ना तो ये इतना बड़ा है कि इसको मारना आसान होगा, निशाना लगाना आसान होगा। यानी कि उसके बड़े होने से बाकी लोग डर रहे थे, लेकिन ये उसके बड़े होने में भी अपॉर्चुनिटी दिख रहा है कि अगर इसको मारना है तो मेरे लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि ये बहुत बड़ा है, निशाना नहीं चूकेगा। वरना अगर इसको मारने की कोशिश करूं और निशाना गलती से चूक जाए तो फिर ये तो पता ही नहीं क्या हश्र कर देगा। यहां पे इसके बाद जो हुआ वो एक हिस्ट्री है। ये कहानी डेविड और गोलियात की है, और यहां पे उस 17 साल के बच्चे ने उस विशालकाय राक्षस को ढेर कर दिया। इससे आपको सीखने को क्या मिलता है? कई बार आपके सामने अपॉर्चुनिटी होती है, लेकिन आप उस अपॉर्चुनिटी को नहीं पहचान पाते, आप बल्कि उसका एक नेगेटिव साइड देख रहे होते हैं। जैसे कि बाकी लोगों ने देखा, बाकी लोगों ने बोला कि भाई बहुत बड़ा है, इससे लड़ना बहुत मुश्किल है, लेकिन उस लड़के ने उसके बड़े होने पे, उसके विशालकाय होने पे, उसके बहुत बड़े साइज के होने में भी अपॉर्चुनिटी निकाल ली कि मेरे लिए निशाना लगाना आसान हो जाएगा। अब ज्यादातर लोगों के साथ परेशानी तो यह है कि opportunities are easier recognised when they are leaving rather than when they are coming.
यानी कि जब अपॉर्चुनिटी आके वापस लौट रही होती है तब लोगों को समझ में आता है कि यार ये एक अपॉर्चुनिटी थी। लेकिन जो इंसान अपॉर्चुनिटी को आते समय ही पहचान लेता है वही सक्सेसफुल होता है। ये है राइट एटीट्यूड। तो इसीलिए कहते हैं opportunities are easier recognised when they are leaving rather than when they are coming. अगर आपने आते हुए अपॉर्चुनिटी को पहचानना सीख लिया तो आप सक्सेसफुल हो सकते हैं, आप उसको सक्सेस में बदल सकते हैं। मैं एक छोटा सा एग्जांपल लेता हूं नीट एग्जामिनेशन का। अभी आपके पास लगभग दो महीने हैं। अब कोई बच्चा ऐसा भी कह सकता है कि ये दो महीने बहुत कम है, मैं इसमें कैसे प्रिपेयर करूंगा। लेकिन वो बच्चा जो अपना सिलेक्शन करवाना चाहता है, जो यहां से सक्सेस लेना चाहता है, जो फोड़ना चाहता है, वो बोलेगा दो महीने ये तो बहुत है मेरे लिए। तो ये दो महीने आपके लिए अपॉर्चुनिटी है। अब आप पे ये डिपेंड करता है कि आप इसको आते समय समझ पाते हैं कि ये अपॉर्चुनिटी है, या जब ये दो महीने चले जाएंगे तब आप इस चीज को समझ के पछताओगे कि यार अब नीट का एग्जाम बहुत नजदीक आ चुका है, काश मैंने दो महीने पहले ही समझ लिया होता कि यार वो तो अपॉर्चुनिटी थी। अपॉर्चुनिटी आपके सामने आके खड़ी है बच्चों, आपको बस उसको आइडेंटिफाई करना है और अपने काम पे पूरे निष्ठा और ईमानदारी के साथ जुट जाना है। तो I hope आप मेरी बात को समझ गए कि एक विनर का एटीट्यूड कैसा होना चाहिए। अगर आप भी एक विनर बनना चाहते हैं तो अपने एटीट्यूड में चेंज लाइए और इस दो महीने को बहुत सीरियसली लेते हुए पूरे एफर्ट के साथ, पूरी निष्ठा के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ तैयारी में बिल्कुल जुट जाइए। हम हमेशा आपके साथ हैं और ऐसे ही आपके साथ रहेंगे। प्रिपरेशन करते रहिए बेटा और मचा के दिखाना है। Best of luck.